हेलो दोस्तों, मैं हूं आपके साथ creator medicine. आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आप लोग के लिए एक महत्वपूर्ण बात बताना चाहते हैं। वीडियो के अंत तक आप सभी बने रहें और अच्छी जानकारी अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। इससे क्या होगा कि कमेंट करने से आपके मुझे हौसलों काफ़ी हौसला मिलेगा और आगे मैं ऐसे ही आप लोग के लिए वीडियो लाता रहूं। So thank you. आज का एक महत्वपूर्ण टॉपिक ये है, हम सभी समझते हैं कि आखिर हमें पसीना क्यों आता है, पसीना आने का रीज़न क्या है। क्या आपको भी पसीना आता है? क्या आप सोचते हैं कभी कि हमें पसीना क्यों आता है? तो इसी के बारे में मैं आज आप लोग के लिए कुछ महत्वपूर्ण बातें बताने जा रहा हूँ, जो कि ध्यान से आप लोग इस बात को समझेंगे। पसीना आना एक समझे तो पसीना आना एक समझिए कि नेचुरल प्रक्रिया है जो कि हर जीवित जीव को आता है। क्लियर है? पसीना हमें तभी आता है जब हमारा ब्लड प्रेशर मतलब ब्लड फ्लो हाई हो जाए या हम कोई का, कार्य कर रहे हों उस समय हमें ज़्यादा, या फिर गर्मियों के समय में हमें हीट वेव के चलते ही सब पसीना आता है। दरअसल होता क्या है ना कि गर्मियों के दिनों में जब हमारे शरीर का तापमान बढ़ने लगता है तो उसे सामान्य रख रखने के लिए, जैसे हमारे शरीर का तापमान मेंटेन, अगर हीट बढ़ेगा तो हमारे शरीर का तापमान बढ़ेगा, उसको मेंटेन करने के लिए हम हमारे शरीर से मौजूद सभी पसीने की जो ग्रंथि होती है वो एक्टिव हो जाती है, जिसे हम उस ग्रंथि का नाम है स्वेट ग्लैंड। ये सक्रिय हो जाने के कारण इसके जरिए निकलने वाले तरल पदार्थ को स्वीट स्वेट ग्लैंड जब एक्टिव होगा तो उसे निकलने वाले तरल पदार्थ, उसी को हम लोग पसीना कहते हैं। ठीक है, ताकि ज्यों ही हमारे शरीर से पसीना निकलता है समझिए कि हमारे शरीर का तापमान नियंत्रित हो जाता है। पसीना आना एक बीमारी का भी लक्षण हो सकता है, उसको भी हम देखेंगे। पसीने की ग्रंथि या स्वेट ग्लैंड अगर ज़्यादा एक्टिव हो जाते हैं तो शरीर से सम, सामान्य से ज़्यादा पसीने निकलते हैं।
अगर हमेशा समझिए कि स्वेट ग्लैंड एक्टिव रहेगा तो सम, मतलब एक नॉर्मल शरीर टेम्परेचर से जो पसीने आने चाहिए उससे कहीं ज़्यादा आता है। मेडिकल कंडीशन में वजह हो सकता है। ऐसा तब होता है किसी व्यक्ति को जैसे कि उसे मतलब कुछ डिजीज हो, जैसे डायबिटीज़ हुआ, हार्ट रिलेटेड डिजीज हुआ, मोनोपेज फीवर, मलेरिया, इन्फेक्शन और टी बी, लिम्फोमा और न्यूरोलॉजिकल डिजीज में भी आ, मतलब पसीना ज़्यादा आता है। ये सभी कॉमन डिजीज हैं जिसके वजह से पसीना आता है। तो आज हमने समझा कि पसीना किस ग्रंथि के वजह से आता है और हमारे शरीर में जो स्वेट ग्लैंड जब एक्टिव होता है तो हमारे शरीर में जो स्किन पे जो छोटे छोटे छिद्र हैं, हेयर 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 के समान जो छिद्र है, उसी वजह से हमारे शरीर से जो तरल पदार्थ निकलता है उसी को हम लोग पसीना कहते हैं। I hope आपको वीडियो पसंद आई हो। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें और शेयर करना ना भूलें। Thank you.